समस्कार दोस्तों सो फ्रेंड्स आज का ये जो अपडेट है मध्य प्रिदेश एनेचेम स्टाफ नर्स का जो एक्जाम जो लिख हुआ था उसी से सम्मधित एक और जानकारी आपको प्रोवाइड यहां पे कराई जारी न्यूस पेपर के तौर पर ये इन्फॉर्मेशन आर्टिकल के तौर पर यहां पर पब्लिक यहां पर कर दी गई सबसे पहले आप लोग यहां पर हैडिंग पड़े लिखा है पेपर लिख की जाच S.I.T. को आठ आरोपी तीन दिन की रिमांट पर तो दोस्तिक बहुत की अच्छी कुछ कवरी की बात यहां पर रहेंगी जो पेपर जो लिख हुआ इसकी जाच है S.I.T. यहां पर करने वालियमीश स्पेशल इन्वेस्टिकेशन जो टीम है अब इसकी यहां पर जाच करेगी जाच के यहां पर ओर्डर से यहां पर दे दे गए और इसमें आठ आरोपी ऐसे हैं जिनको तीन दिन की रिमांट पर रखा गया है और इसी से संबने देखिए एक और यहां पर खुला सा हुआ है कि नर्सिंग की जो भरती परिक्षा थी इसमें कोचिंग संचालक साहित जो है तीन एजेंट और यहां पर मिले है तो जो कोचिंग जो चलाते हैं जो आफलाइन कोचिंग जो चलाते हैं तो इनमें आपर कोचिंग संचालक जो है इस scam में इस फरजी वाड़े में यहाँ पर पाए गए हैं और तीन और agent को यहाँ पर पुलिस द्वारा यहाँ पर टकड लिया गया है आए पूरा article हम लोग यहाँ पर रीट करेंगे जादा समय नहीं लेंगे जल्दी से मैं आपको information यहाँ पर दे देता हूँ पूरा article आप लोग यहाँ पर इसको देखिए गवालियर की information है पत्रिका newspaper में यह पब्लिश हुई है लिखा है राश्ट्रिय स्वास्ने मिशन NHM की staff nurse समीधा भरती परिक्षा के paper leak मामले की जाच के लिए special investigation team SIT का गठन किया गया है मामले में जिन आठ आरोपियों को मंगलवार को गरफतार किया गया था उन्हें पुलिस ने बुद्धवार को court में पेश कर तीन दिन की रिमांट पर लिया है तो दोस्तो पुलिस दौरा जो आठ जो आरोपी थे जो पकड़े गया थे उनको गरफतार कर लिया गया था और बुद्धवार के दिन को court में पेश किया गया और court द्वारा तीन दिन की रिमांट पर उनको यहां पर रखा गया है इसके बाद देखिए आगे लगते हैं इधर पेपर लिक होने के बाद उसे गवालियर में बेचने और खरीदने के मामले में कुछ और नाम सामने आए है इजेंट को मुरेना जिले से जौरा से पकड़ा गया है तो मुरेना जिले का वो एजेंट यहां पर पाया गया जो की कोचिंग संचालक था और यह कोचिंग यहां पर चलाता था और इसको यहां पर पकड़ दिया गया और इसके हैं में सफरजी वाड़े में इसका यहां प खुद को पुशकर पांडे बताकर पेपर की सौधेवाजी कर रहा था पुलिस के अनुसार आरूपी का नाम रविंद्र है वह गैंक का सदस है और सरगना बनका प्रदेश में सौधेवाजी कर रहा था तो यहां पर देके सरगनी के तलाश कर रही है तो पेपर लीक मामले में mastermind जो है उसकी गरफतारी के लिए टीम रवाना की गई है बताय जाता है कि मुलता उत्तर प्रदेश के प्रयागराश का है कुछ समय में मुंबई में रह रहा है उन्हें whatsapp पर वहीं से paper याँ पे भेजा गया था तो दोस्तों ये तो information थी जो मैंने आपको provide कराई अभी latest information ये पत्रिका newspaper में ग्वालियर edition में आपको यहाँ पे दे दी गई है अब दोस्तों यहाँ पर देखे सवाल candidates का क्या उठ रहा है कि new exam की dates कब यहाँ पर release की जाएंगी क्या संभाव ना है क्या expected जानकारी इससे संभनित रहने वाली है तो दोस्तों देखिए exam की date को लेकर अभी कोई भी update यहाँ पर provide नहीं कराया जा रहा है और MP NHM को भी जैसा कि आपको मालूम है कि मद्धे परिदेश NHM के जो director जो मैं है उनको letter लिखा गया है कि जो भी ROPEO द्वारा जो paper मिला है तो यह क्या यह paper mail खा रहा है जो exam आप लोगों से पूछा गया था तो उस चीज़ को match करने के लिए अभी MP NHM के डिरेक्टर को पुलिस द्वारा यह letter यहाँ पिलिग दिया गया और अभी उसी का reply नहीं आया साथी साथ देखिए अभी जैसे कि आपको मालूम है जाँच यहाँ पे चल रही है और पुलिस द्वारा जो टीम है अलग-अलग जगाओं पर भेजी जा रही है तो ऐसे में देखिए अभी इसमें थोड़ा समय आप लग सकता है इतनी जल्दी आप लोगों को न्यू एक्जाम के डेट्स नहीं यहाँ पे प्रवाइड यहाँ पे कराई जा सकती है और यह जो डिसीजन है मद्ध्रदेश एनेचेम ही यहाँ पे लेगा और दोस्तों जाच होना और जाच का परिडाम आना यह इसके बाद ही तैह होगा कि आगे एक्जाम दोबारा से आयोजेत यहाँ पे कराई जाएगा या पर जो है आगे की जो प्रोसेज यहाँ पे जो MPNHM के तुरू यहाँ पे अपना ही जाएगी तो यह जो है इन्फॉर्मेशन बात की बात यहाँ पे रहने वाली है अभी कोई भी एक्सपेक्टेड डेट आपको नहीं बता सकता है कि कभी एक्जाम यहाँ पे हो सकता है लेकिन 100% शूर तोर पे मैं आपको बता रहा चाहता हूँ कि SAMS जो है अब यह परिक्षा नहीं ले पाएगा क्योंकि SAMS के थुरू ही यह गड़वड़ियां यहाँ पे नजर आई है और अलग-अलग निउस पेपर के मादियम से यह इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी गई कि कुछ SAMS के अधिकारी भी इसमें आपे लिप्त यहाँ पे पाए गए उन्हीं ने यह पेपर लिक किया और इनको जो है अलग-अलग एजेंट्स में इसको यहाँ पे डिस्टिब्यूट किया गया तो बिल्कुल इतना बिल्कुल अब यहाँ पे ताह है कि SAMS जो है MPNHM स्टाफ नर्स का एक्जाम यह अब आगे यहाँ पे नहीं करा सकता है क्योंकि जो है इस तरीके का स्कैम इनी के द्वारा आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिला यह मैं अपनी तरफ से नहीं करा रहा हूँ इससे पहले वाले वीडियो में मैंने सारी जानकारी आप लोगों को बताई है प्रूफ के साथ यह जानकारी दिया और दोस्तों जैसे कि आपको मालुम है कि इससे पहले भी स्टाफ नर्स का एक्जाम ओलेडी हो चुका है और जो एक्जाम अगस्त के मन्त में हुआ था उस अगस्त मन्त में जो एक्जाम हुआ था उसका रिजल्ट अभी तक पबलिश नहीं किया गया है ना staff nurse का ना ही फार्मेसिस्ट का और अब ये जो vacancy निकाल गई तो इसका भी देखिये exam का paper यहां पे leak हो गया तो ये दो staff nurse की vacancy बार-बार ये चीज जो है repeat यहां पे हो रही है तो ऐसी मेरे यहां पे उम्मीद है कि sams जो है अब ये आगे परिक्षा आपे नहीं करा सकता है क्योंकि इनकी जो image है exam को connect कराने की बिलकुल यहां पे खराब यहां पे हो चुकी है बाकि जो भी update है मद्धे प्रदेश एनेचेम के द्वारा ही आप लोगों को provide यहां पे कराए जाएगा हर जानकारी मैं cover कर रहा हूँ आगी भी आपको जानकारी information जरूर मिलेगी आप चाहे तो वीडियो को like कर सकते है अगर आपको information आपको मिली है इस वीडियो से कोई भी information ना चूटे चैनल को subscribe करके जरूर अखना वीडियो की नीचे जाए subscribe के red button को click कर दे मध्यप्रदेश एनेचेम स्टाफ नर्स हर एक information इसी तरीके से आगे भी पाते रहें मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में thank you so much